वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। 2012 में एक फिल्म आई थी Kahani, जिसमें Bob Biswas नाम के कॉन्ट्रैक्ट किलर को इंट्रोड्यूस कराया गया था और Abhishek Bachchan की फिल्म Bob Biswas उसी कैरेक्टर पर आधारित है। ये फिल्म दो घंटे की है, यानी देखा जाए तो ज्यादा लंबी नहीं है, पर बहुत सी जगह Movie देखते वक्त ऐसा लगा जैसे इसकी स्टोरी को ड्रैग किया जा रहा है। वैसे फिल्म डेढ़ घंटे की होती तो भी कुछ खास फर्क नहीं पड़ता। अब देखिए, इसका ट्रेलर बहुत ही बेहतरीन था। ऐसा लग रहा था कि ये एक बहुत ही सस्पेंसफुल Movie होगी जिसमें फोकस सिर्फ Abhishek Bachchan के कैरेक्टर यानी Bob Biswas की लाइफ पर किया जाएगा, बट ऐसा नहीं था। Movie की स्टोरी किसी अलग ही एंगल से स्टार्ट हो रही है जिसे बॉब की लाइफ के साथ जोड़ा जा रहा है। बॉब का एक ऐसा एक्सीडेंट हो गया है जिससे उसकी याददाश्त चली गई है। अब उसे पता ही नहीं कि आगे वाला इंसान उसके लाइफ में क्या मायने रखता है। मतलब ना वो अपने बीवी बच्चों को पहचान रहा है, ना वो ये जानता है कि पहले वो क्या काम करता था, या वो अच्छा था या बुरा। अब पहले आधे घंटे तक तो Movie में मेरा इंटरेस्ट बन रहा था कि कुछ तो गड़बड़ है, आगे कुछ तो अच्छा देखने को मिलेगा। ये Bob Biswas का कैरेक्टर जितना सीधा दिखाया जा रहा है उतना है नहीं, पर जहां अभिषेक ने बॉब के कैरेक्टर में जान डाली है, उतनी जान अगर स्टोरी, कैमरा एंगल और स्क्रीन प्ले में होती तो शायद ये Movie और भी अच्छे से सामने निकल कर आती। अब देखिए, इस फिल्म में कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स है और कुछ निगेटिव। जैसे पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करें तो Abhishek Bachchan ने अपने एक्टिंग को अब एक अलग ही लेवल पर लाकर रखा है, यानी उनकी एक्टिंग दिन ब दिन अच्छी होती जा रही है। दूसरा पॉजिटिव पॉइंट कि इस Movie को अननेसेसरली ढाई तीन घंटे का नहीं बनाया गया। Thank you so much. तीसरा पॉजिटिव पॉइंट ये कि इस फिल्म में दो तीन जगह चौंका देने वाले सरप्राइजेस है और सरप्राइज किसे अच्छा नहीं लगता। बट इसी के साथ इसमें निगेटिव पॉइंट्स भी है। जैसे बॉब की स्टोरी मुझे पर्सनली उतनी खास नहीं लगी, कैरेक्टर डेवलपमेंट में उतना ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया। बॉब का एक्सीडेंट हुआ, लेकिन वो क्यों और कैसे हुआ इसके बारे में कुछ भी बताया नहीं गया। अगर किसी की याददाश्त चली गई है तो वो गन को इतने फास्ट असेंबल कैसे कर लेता है, और याददाश्त चली ही गई है तो वो लोगों को मार क्यों रहा है? उसे कैसे पता कि लोगों को मारना है? क्यों वो कॉन्ट्रैक्ट लेने से पहले कुछ बोलता ही नहीं? फोटो मिली मारो, कुछ पूछो मत, ऐसे कैसे? इसका मेन बीजीएम तो अच्छा है, बट कुछ एक जगह डायलॉग्स के पीछे बहुत ही बचकाना Music चलते रहता है, वो सिचुएशन के साथ मैच ही नहीं कर रहा था। लास्ट में साल को लेकर एक बहुत ही बड़ा ब्लंडर किया है इन लोगों ने, बताऊंगा तो वो बहुत ही बड़ा स्पॉइलर हो जाएगा, आप खुद ही देख लेना, क्योंकि इस कैरेक्टर की स्टोरी 2012 में आए कहानी वाले Bob Biswas से पहले वाली है, मतलब कहानी वाले Bob Biswas की बैक स्टोरी, तो इसकी स्टोरी उस समय वाली ही बतानी चाहिए थी ना, ना कि 2020 की। Movie में बॉब की स्टोरी को थोड़ा और ड्रामेटिक बनाना चाहिए था, एकदम मिस्टीरियस। Movie खत्म भी हो जाती है और वो मिस्टीरियस इंसान कहीं गुम भी हो जाता है। मतलब इतनी अच्छी एक्टिंग के बाद उसका वो कैरेक्टर इंप्रेस ही नहीं कर पाता। इस फिल्म के सॉन्ग बिलो एवरेज है, एकदम सो सो, मतलब दोबारा सुनने का मन ना करे ऐसे। बाकी इस फिल्म की स्टोरी ठीक ठाक थी और बाकी सपोर्टिव एक्टर्स की एक्टिंग भी एवरेज थी। तो ओवरऑल ये एक one time watch average movie सामने निकल कर आई है। मैं दूंगा इस Movie को 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।